बागिश्वर में पीते दो दिनों से लगातार हो रही बारिश के चलते जन जीवन अस्तव्यस्त हो गया है। घाटी वाले हिस्सों में दिंबर बारिश रही तो उचाई वाले हिस्सों में हिमपात के कारण कड़ाके की ठन पड़ रही है। बागेश्वर के कौसानी, चोगाउंचीन, धरमघर, विजयपूर सामाल लीती आदिस्तानों में भारी हिमपात होने की सूचना है। बारिश हुआ हिमपात के कारण बाजारों में भी सन्नाटा छाया रहा। इधर जिला दिकारी रंजनार राजगुरू ने कलेक्टेट में आपात बैठक करते हुए बागेश्वर की इस्तिती की समिक्षा की। उन्होंने बागेश्वर की इस्तिती से प्रदेश मुख्याले को भी अवगत कराया है। इधर जिले में आपदा परबंदन टीम को अलर्ट पर रखा गया है। आपदा परबंदन अधिकारी शिखाशुयाल ने बताया कि मुख्य मोटर मार्गों में बरफ हटाने के लिए जेसी भी तैना की गई है। उन्होंने बताया कि किसी भी आपाद इस्तिती से निवटने के लिए प्रशाशन उस्तेर है। CCN News के लिए सुरेश पंडे की रिपोर्ट